दान की सीधी विजाई दो प्रमुक तरीकों से करते हैं उसके बारे मैं आप से चच्चा करूँगा पहला तर बतर विधी जिसमें की गेहूं की कटाई के बाद धान जो खेत है उसकी हम अच्छी तरह से जुताई कर देते हैं जुताई करने के बाद उसको लेजर से लेवलिंग करते हैं फिर खेत में हम पानी लगाते हैं पानी लगाने के बाद जो खेत में बत्तर आ जाता है तो उसकी हम जुताई करते हैं और जुताई करने के बाद दो तीन बार जुताई करने के बाद उसको हम लेजर से फिर लेवल का या लग्डिल है उसमें दवा की चड़कने की वेऊस्ता भी होती है खरपतवार नासी दवा की चड़कने की इन किसी भी ड्रिल्स के दौरा आप बुजाई करिए बिजाई में जो है कतार से कतार की दूरी करीब आठ से नौ इंच के आसपास होती है और इस विधी में बीज की गहराई हम तकरीबं डेड़ इंच के आसपास रखते हैं विजाई करने के बाद फिर उसको हम हलका पाटा लगा देते हैं और करीब एक हपते का समय लगता है साथ से आठ दिन के अंदर अंकुरन ह हो जाता है अभी आप जैसा की खेत में पिक्चर जो आ रही उसमें आप देख पा रही मोई कि बीश अंकुरित हो चुका है में सीथी बिजाई करने के बाद दूसरा तरीका जो हम बढ़ाई के ले प्रियोग करते हैं उसमें गेहों की कटाई के बाद खेट की जुताई करने के बाद लेजर चलाते हैं लेजर चलाने के बाद पहले हम ड्रिल से धान की बिजाई कर देते हैं और बिजाई करने के बाद फिर हम पानी लगाते हैं पानी लगाने के बाद उसमें अंकुरण जल् बीज होगा तो उसके अंक्रोन में कर एक बार दिक्कत आती है बीज बहुत नीचे दव गया तो सड़ भी सकता है तो इसको हम हलका उपर बीज रखते हैं उसमें अंक्रोन बहुत अच्छी तरह से होता है इसका भी आप जैसा कि आप भी वीडियो में देख पा रहे हैं